नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Harender Yadav और आप देख रहे हैं मेरा channel math with Harender Yadav. दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं, हम element of mathematics class tenth कर रहे हैं और इसके अंदर हमने दोस्तों एक्सरसाइज 2.3 के क्वेश्चन नंबर 10 तक फिनिश कर लिया है और आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं एक्सरसाइज 2.3 के बाकी बचे सभी क्वेश्चंस। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम 2.3 को फिनिश करने वाले हैं, तो चलिए दोस्तों बिना समय गवाए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 है दोस्तों, if two zeros of the polynomial x की power four minus six x cube minus twenty six x square plus one thirty eight x minus thirty five, कह रहा है कि एक Polynomial दी हुई, दी हुई है, इसके टू जीरोज जो हैं आर दे रखे हैं two plus minus root three के equal, find the other zeros. कह रहा है कि अदर जो जीरोज हैं वो फाइंड आउट कीजिए। तो दोस्तों सबसे पहले जो Polynomial दी हुई है उसकी डिग्री देखिए, डिग्री क्या होती है, उसके अंदर x की जो मैक्सिमम पावर होती है वही उसकी डिग्री होती है। तो x की यहाँ पे मैक्सिमम पावर है 4, तो इसकी 4 डिग्री हुई। यदि इसकी 4 डिग्री है तो इसके जीरोस भी कितने होंगे, 4 के इक्वल, यानी कि इसके जीरो जो होंगे वो 4 होंगे। उनमें से 2 जीरोज ये दिए हुए हैं, यानी कि इसका एक जीरो तो क्या होगा, ये होगा 2 प्लस अंडर रूट थ्री के इक्वल और दूसरा जीरो होगा 2 माइनस अंडर रूट थ्री के इक्वल, यानी कि ये 2 जीरो जो है इसके अंदर हमें गिवन है और अदर 2 जीरो जो बच गए वो हमें फाइंड आउट करने हैं। तो चलिए दोस्तों सोल्व करते हैं। तो सबसे पहले हमें जीरोस दिए हुए हैं, यानी कि ये x की वो वैल्यू है जिसको यदि हम x की जगह पुट करते हैं तो इसको ये जीरो बना देगी, यानी x is equal to क्या हो सकता है जो जीरो बनाएगा, वो है two plus under root three के इक्वल। दूसरा x है वो x is equal to है two minus under root three के इक्वल। अब क्या करेंगे दोस्तों, इस पूरी वैल्यू को उधर लेके जाएंगे, यानी x माइनस क्या हो जाएगा two plus root three is equal to हो जाएगा जीरो के इक्वल, यानी कि ये एक फैक्टर हुआ जो डिवाइड कर देगा किसको, इस Polynomial को कंप्लीटली। दूसरा x is equal to बन जाएगा, सॉरी x, और इसको कंप्लीट को उधर लेके जाएंगे तो minus of two minus root three is equal to zero, यानी दूसरा ये फैक्टर बन गया जो कंप्लीटली डिवाइड कर देगा इस Polynomial को। अब देखिए जब ये दोनों Polynomial अलग-अलग से इसको कंप्लीटली डिवाइड कर सकती हैं तो दोनों का यदि मल्टीप्लाई कर दें तो वो भी इसका फैक्टर बनेगा, यानी कि दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो भी एक इसका फैक्टर बन जाएगा। तो हम इनको मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये हो जाएगा दोस्तों x Minus two plus root three, ये बन गया। सॉरी, माइनस है तो माइनस अंदर जाएगा तो ये भी माइनस बनेगा, माइनस रूट थ्री के इक्वल। दूसरा मल्टीप्लाई में इसको कर देते हैं x minus two plus root three is equal to भी क्या बनेगा, जीरो, ये बन गया। अब देखिए ये दोनों को मल्टीप्लाई जो है वो भी उसको उसका फैक्टर बनेगा, तो हम दोनों को मल्टीप्लाई कर रहे हैं। यहां से देखिए इसको हम लिख सकते हैं x minus two, इसको ब्रैकेट में कर लेते हैं, और माइनस में अंडर रूट थ्री है, एक फैक्टर तो ये बन गया। दूसरा फैक्टर ये है, इसको हम लिख देते हैं x minus two, इसको एक ब्रैकेट में लिख देते हैं और प्लस में कर देते हैं अंडर रूट थ्री, दूसरा फैक्टर ये बन गया। अब देखिए इस कंप्लीट को यदि a मान लें और इसको b मान लें तो a minus B, और ये देखो a ही है, a plus b, a minus b, a plus b, क्या बन जाएगा, तो ये बनेगा a square minus b square के इक्वल। तो यहां से देखिए x minus two का whole square minus under root three का होल स्क्वायर, ये बन जाएगा और इज इक्वल टू जीरो हो गया। अब यहां से क्या करेंगे, इसको सोल्व कर लेते हैं, x minus two का होल स्क्वायर करेंगे तो आएगा एक्स स्क्वायर और ये बन जाएगा प्लस का फोर और माइनस का फोर एक्स के इक्वल, और ये बनेगा माइनस का थ्री के equal is equal to zero. अब इसको सोल्व करेंगे तो ये बनेगा x square minus four x और ये देखिए माइनस का थ्री प्लस का फोर, तो ये बनेगा प्लस का one is equal to zero. यानी कि ये जो बन रहा है ये भी एक कंप्लीट क्या है, ये भी उसका फैक्टर है, इस Polynomial का वो भी एक फैक्टर है दोस्तों। अब क्या करेंगे, अब जब ये इसका फैक्टर है तो इसको हम डिवाइड कर लेते हैं। तो चलिए डिवाइड करेंगे, इसको लिखेंगे पहले x की power four minus six x cube minus twenty six x square plus one thirty eight x minus thirty five, ये लिख लेंगे। और इसको डिवाइड करेंगे किससे, x square minus four x plus one से, इससे हम इसको डिवाइड करेंगे। अब तो देखिए एक्स स्क्वायर को हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, एक्स की पावर फोर आए तो हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे एक्स की पावर टू से, तो यहाँ बन जाएगा एक्स की पावर फोर। अब माइनस फोर को इससे करेंगे तो बनेगा माइनस फोर एक्स की पावर थ्री। अब वन से करेंगे तो आएगा माइनस सॉरी प्लस का एक्स स्क्वायर, ये आ गया। अब साइन चेंज कर देते हैं, ये आ गया माइनस, ये आ गया प्लस और ये आएगा माइनस, ये कैंसिल आउट हो जाएंगे और ये कितना बनेगा, माइनस का टू एक्स की पावर थ्री बनेगा। अब यहाँ से इसको सोल्व करेंगे तो कितना आएगा, ये आएगा माइनस का ट्वेंटी सेवन एक्स स्क्वायर के इक्वल। बाकी दो बच गए उनको हम नीचे उतार लेंगे, तो ये आएगा प्लस का वन थर्टी एट एक्स के इक्वल और ये आएगा माइनस थर्टी फाइव के इक्वल। अब क्या करेंगे, इसको मल्टीप्लाई करेंगे हम कितने से, माइनस टू से, माइनस टू एक्स से कर लेते हैं। तो ये आएगा माइनस टू एक्स की पावर थ्री के इक्वल हो गया। अब माइनस फोर से इसको करेंगे तो आएगा प्लस का कितना, एट एक्स स्क्वेयर के इक्वल। अब यह आएगा माइनस का टू एक्स के इक्वल, यह आएगा। अब साइन चेंज कर देते हैं, यह आएगा प्लस का, यह आएगा माइनस का और यह आएगा प्लस का। अब ये कैंसिल आउट हो गए। अब देखिए दोनों साइन माइनस के हैं तो ट्वेंटी सेवन और एट कितने हो गए, थर्टी फाइव, माइनस का थर्टी फाइव एक्स स्क्वेयर हो गया और ये कितना आएगा प्लस का वन फोर्टी एक्स के इक्वल और थर्टी फाइव को हम नीचे उतार लेते तो माइनस का थर्टी फाइव आ गया। अब क्या करेंगे, अब हम मल्टीप्लाई करेंगे माइनस थर्टी फाइव से ताकि ये बन जाए minus thirty five x square, ठीक है। अब फोर से जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो बनेगा प्लस का वन फोर्टी, वन फोर्टी एक्स बन गया और वन से करेंगे तो माइनस का थर्टी फाइव। अब साइन चेंज कर देंगे, ये प्लस हो गया, ये माइनस हो गया और ये प्लस हो गया, ये भी कैंसिल आउट, ये भी कैंसिल आउट और ये भी कैंसिल आउट, यानी कि रिमाइंडर बच गया कितना, जीरो। अब क्या करेंगे, देखिए ये जो है इसका क्वोशेंट आ गया, ये भी इसको क्या कर सकता है, कंप्लीटली डिवाइड कर सकता है, यानी कि ये इसका क्या है, फैक्टर है। तो यहां से इसके हम जीरोस फाइंड आउट कर लेते हैं। तो x square minus two x minus thirty five is equal to zero रख देंगे। यदि जीरोस फाइंड आउट करने हैं तो क्या करेंगे, जीरो के इक्वल इसको रख देंगे। अब क्या करेंगे, देखिए वन है यहाँ पे इसका कोफिशिएंट एक्स स्क्वायर का, तो वन को हम मल्टीप्लाई करेंगे माइनस थर्टी फाइव से तो बनेगा minus thirty five x square के इक्वल। अब हमें क्या चाहिए, अब दो ऐसे फैक्टर, दो ऐसे नंबर चाहिए जिनका मल्टीप्लाई करें तो आए माइनस का थर्टी फाइव एक्स स्क्वायर के इक्वल, और जब उनको सम करें तो आए माइनस का टू एक्स के इक्वल। तो क्या बनेंगे, एक्स स्क्वायर कर देंगे, एक आएगा माइनस का सेवन एक्स के इक्वल और एक आएगा प्लस का फाइव एक्स के इक्वल। देखिए सेवन फाइव थर्टी फाइव और माइनस का आएगा साइन और एक्स स्क्वायर आ जाएगा। अब इनको सोल्व करेंगे तो प्लस ऐड करेंगे इनको तो आएगा माइनस का टू एक्स के इक्वल और माइनस थर्टी फाइव को एज it is हम लिख देंगे is equal to में जीरो। अब इन दो में से कॉमन लेंगे तो एक्स आएगा कॉमन, अंदर बचेगा एक्स माइनस सेवन, और इन दोनों में से कॉमन लेंगे तो आएगा प्लस का फाइव, अंदर बचेगा x minus seven is equal to zero. इन दोनों में से कॉमन लेंगे तो एक्स माइनस सेवन और यह आएगा x plus five is equal to zero. यहां से x की वैल्यू देखिए, x minus seven को भी जीरो के इक्वल रखेंगे और x plus five को भी जीरो के इक्वल रखेंगे। यहां से x is equal to हो जाएगा सेवन और यहां से x is equal to हो गया फाइव। ये दो जीरोज और हमने फाइंड आउट कर लिए और यही हमें फाइंड आउट करना था। तो ये था दोस्तों इसका आंसर। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पर। सॉरी, ये आएगा माइनस फाइव के इक्वल।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है दोस्तों, find all the zeros of the polynomial two x की power four minus nine x cube plus five x square plus three x minus one. कह रहा है कि इसके सभी जीरोज हमें फाइंड आउट करने हैं। If two of its zeros are, इसके दो जीरोज जो हैं वो हमें गिवन है, यानी कि वन पहला जो जीरो है वो तो है two plus under root three और दूसरा है टू माइनस रूट थ्री के इक्वल। तो दोस्तों चलिए इसका सॉल्यूशन करते हैं। दोस्तों ये क्वेश्चन इलेवन की तरह ही है, पिछला क्वेश्चन जो हमने किया है वैसे ही वो ही सेम जीरो इसके अंदर दिए हुए हैं, यानी कि ये जीरो उसके अंदर भी था और ये जीरो उसके अंदर दे रखे थे, सेम जीरो हमें दे रखे थे, तो उसी की तरह इसको सोल्व करके हम इक्वेशन निकाल लेंगे। और क्या बनेगी इक्वेशन, वो बनेगी x square minus four x plus one is equal to zero. ये इक्वेशन बनी थी दोस्तों हमारी। अब क्या करेंगे, इसको हम डिवाइड कर लेंगे इस Polynomial से, सॉरी इस Polynomial को हम डिवाइड कर लेंगे इस Polynomial से। तो देखिए चलिए डिवाइड करते हैं, तो ये आएगा टू एक्स की power four minus nine x cube plus five x square plus three x minus one, और यहाँ से करेंगे तो आएगा x square minus four x plus one, ये आएगा। अब इसको किससे मल्टीप्लाई करेंगे, टू एक्स की पावर फोर आए तो इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे टू एक्स स्क्वायर से, तो ये बनेगा टू एक्स की पावर फोर। अब फोर से इसको करेंगे तो माइनस का एट एक्स क्यूब के इक्वल आएगा। अब वन से इसको करेंगे तो प्लस का टू एक्स स्क्वायर के इक्वल आएगा। अब इसका साइन चेंज कर लेते हैं, माइनस ये प्लस और ये माइनस, ये कैंसिल आउट हो गया और ये कितना बचेगा, ये बचेगा एक्स क्यूब, वो भी माइनस का। अब यहाँ से कितना बचेगा, ये बचेगा प्लस का थ्री एक्स स्क्वायर के इक्वल। अब बाकी जो बच गए उनको नीचे उतार लेंगे तो कितना आएगा, प्लस का आएगा थ्री एक्स और माइनस का वन आएगा। अब क्या करेंगे, कितना चाहिए हमें, माइनस एक्स क्यूब चाहिए, तो किससे करेंगे, माइनस एक्स से कर लेते हैं मल्टीप्लाई, तो माइनस एक्स क्यूब बन गया और यहाँ से माइनस फोर प्लस फोर बन गया, तो ये बनेगा प्लस का फोर एक्स स्क्वायर के इक्वल और ये वन से करेंगे तो आएगा माइनस का एक्स के इक्वल। अब क्या करेंगे, साइन चेंज करेंगे, ये प्लस का, ये माइनस का और ये प्लस का, ये कैंसिल आउट हो गया और ये कितना आएगा, ये आएगा दोस्तों माइनस का एक्स स्क्वायर के इक्वल और ये जब सोल्व करेंगे तो आएगा प्लस का फोर एक्स के इक्वल और ये माइनस वन हम नीचे उतार लेंगे। अब इसको किससे मल्टीप्लाई करें, माइनस वन से कर लेते हैं, तो माइनस का एक्स स्क्वायर हो गया और ये आएगा माइनस का फोर एक्स और ये माइनस का वन, सॉरी ये प्लस का फोर एक्स और ये माइनस का वन। अब साइन चेंज करेंगे, ये प्लस, ये माइनस, ये प्लस और ये सारे कैंसिल आउट हो गए, जीरो रिमाइंडर बच गया। अब क्या करेंगे, ये Polynomial जो आ गई इसको हम इसके जीरोस फाइंड आउट कर लेंगे। Two x square minus x minus one is equal to zero.
अब ये क्या बनेगा, टू को मल्टीप्लाई करेंगे माइनस वन से तो माइनस टू के इक्वल आना चाहिए इनका मल्टीप्लाई, और यहाँ आना चाहिए माइनस वन एक्स के इक्वल। तो क्या करेंगे, टू एक्स स्क्वायर को एज इट इज लिखेंगे। अब लिखेंगे माइनस का, माइनस का लिखेंगे टू एक्स और प्लस का लिखेंगे एक्स। देखिए इनको सोल्व करेंगे तो आएगा माइनस का एक्स के इक्वल और मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का टू एक्स स्क्वायर के इक्वल और माइनस वन को एज इट इज लिख के इज इक्वल टू जीरो लिख देंगे। अब इन दोनों में से कॉमन उठाएंगे तो आएगा टू एक्स कॉमन, अंदर बचेगा एक्स माइनस वन। यहां से देखिए प्लस का वन कॉमन लेंगे, अंदर बचेगा x minus one is equal to zero. अब यहां से कॉमन लेंगे तो आएगा एक्स माइनस वन और अंदर क्या बचेगा two x plus one is equal to zero. अब इन दोनों को अलग अलग जीरो के इक्वल रखेंगे तो x minus one is equal to zero and two x plus one is equal to zero. यहां से देखिए x इज इक्वल टू बनेगा वन के इक्वल और यहां से x इज इक्वल टू बनेगा माइनस वन अपॉन टू के इक्वल। तो यहां से देखिए दो जीरोस हमने ये फाइंड आउट कर लिए और दो जीरो हमें गिवन दे रखे थे। तो टोटल कितने जीरोस हो गए इसके अंदर, फोर जीरोस। तो पहला जीरो दे रखा था two plus under root three और दूसरा जीरो दे रखा था टू माइनस रूट थ्री और तीसरा जीरो हमने फाइंड आउट कर लिया वन के इक्वल और चौथा जीरो हमने फाइंड आउट कर लिया माइनस वन अपॉन टू के इक्वल। तो ये इसके ऑल जीरोस जो हैं हमने फाइंड आउट कर लिए और ये हमारा आंसर हो गया। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है दोस्तों, obtain all the zeros of the polynomial x की power four minus sixteen x cube plus eighty six x square minus one hundred and seventy six x plus one zero five. कह रहा है कि ये एक Polynomial दे रखी है, उसके ऑल जीरोस हमें क्या करने हैं, फाइंड आउट करने हैं, ऑब्टेन करने हैं। If two of its zeros are one and seven, यदि उसके दो जीरोस हमें गिवन दे रखे हैं वन और सेवन के इक्वल हैं, देन तो हमें इसको फाइंड आउट करना है। तो चलिए दोस्तों इसको सोल्व करते हैं। देखिए यहाँ पे टू इसके जीरोस दे रखे हैं, एक तो दे रखा है वन और दूसरा दे रखा है सेवन। यानी कि जीरोस का मतलब क्या होता है, एक्स की वो वैल्यू जिसके ऊपर ये जो Polynomial दे रखी है वो जीरो के इक्वल हो जाए। तो x इज इक्वल टू कितना, वन रखेंगे तो ये जीरो बनेगा। दूसरा x इज इक्वल टू यदि सेवन रखेंगे तो भी ये जीरो बनेगा। अब क्या करते हैं, इस वन को इधर ले आते हैं, यानी x minus one is equal to zero हो गया और यहां से देखिए x minus seven is equal to zero हो गया, यानी कि ये इसके फैक्टर बन गए। X माइनस वन भी इसको कंप्लीटली डिवाइड कर सकता है और x माइनस सेवन भी इसको कंप्लीटली डिवाइड कर सकता है। जब ये इसको कंप्लीटली डिवाइड कर सकते हैं तो इन दोनों का मल्टीप्लाई भी क्या कर सकता है, इसको कंप्लीटली डिवाइड कर सकता है। तो चलो दोनों का मल्टीप्लाई कर देते हैं, x minus one multiply by x minus seven is equal to हो गया जीरो के इक्वल। अब इसको सोल्व करेंगे तो आएगा x square माइनस एट एक्स और ये आएगा माइनस का, सॉरी प्लस का सेवन is equal to zero के इक्वल। तो ये Polynomial हमारे आगे बन गई है। अब हम क्या करेंगे, इस Polynomial को डिवाइड कर देंगे इस Polynomial से। तो देखिए क्या आएगा, डिवाइड करते हैं x की power four minus sixteen x cube plus eighty six x square minus one seventy six x plus one zero five. अब इसको यहाँ लिख लेंगे x square minus eight x plus seven. अब देखिए एक्स स्क्वायर को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, एक्स की पावर फोर बने तो एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स की पावर फोर बन गई। अब माइनस एट को जब इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो बनेगा माइनस एट एक्स की पावर थ्री के इक्वल बनेगा। अब सेवन से इसको करेंगे तो आएगा प्लस का सेवन एक्स स्क्वायर के इक्वल। अब क्या करेंगे, साइन चेंज कर देंगे, यानी ये माइनस हो गया, ये प्लस हो गया और ये माइनस हो गया, ये कैंसिल आउट हो गया। और इसको जब सोल्व करेंगे तो आएगा माइनस का एट एक्स क्यूब के इक्वल। अब इसको सोल्व करेंगे तो कितना आएगा, ये आएगा प्लस का seven eighty one x, sorry seventy nine के इक्वल आएगा, सेवेंटी नाइन एक्स स्क्वायर के इक्वल। बाकी जो बच गया उसको हम नीचे उतार लेंगे, वन सेवेंटी सिक्स एक्स और प्लस में वन जीरो फाइव, ये आ गया। अब क्या करेंगे, कितना चाहिए हमें, माइनस एट एक्स क्यूब चाहिए, तो हम मल्टीप्लाई करेंगे माइनस एट एक्स से, तो ये बनेगा माइनस एट एक्स क्यूब के इक्वल। अब इसको माइनस एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना बनेगा, प्लस का बनेगा eight, sorry sixty four, sixty four x square के इक्वल बनेगा, sixty four x square plus का। अब सेवन से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का फिफ्टी सिक्स एक्स के इक्वल बन जाएगा। अब साइन चेंज कर देंगे तो ये बनेगा प्लस का, ये बनेगा माइनस का और ये बनेगा प्लस का, ये कैंसिल आउट हो गए। ये कितना बचेगा, ये बच गए देखिए सिक्स और नाइन फिफ्टीन, तो ये बनेगा फिफ्टीन एक्स स्क्वायर के इक्वल। और इसको जब हम सोल्व करेंगे तो ये आएगा माइनस का zero two one, one twenty x के इक्वल और वन जीरो फाइव को हम नीचे उतार लेंगे तो वन जीरो फाइव। अब किससे मल्टीप्लाई करें तो इसको हम करेंगे प्लस का फिफ्टीन से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो ये बनेगा फिफ्टीन एक्स स्क्वायर के equal minus one twenty x के इक्वल और प्लस में वन जीरो फाइव। साइन चेंज करेंगे, माइनस प्लस माइनस, ये कैंसिल, ये भी कैंसिल और ये भी कैंसिल, नीचे रिमाइंडर बच गया कितना, जीरो। अब क्या करेंगे दोस्तों, ये जो इसका क्वोशेंट आ गया, इसके जीरोस फाइंड आउट करेंगे तो x square minus eight x plus fifteen is equal to zero. अब देखिए फिफ्टीन चाहिए हमें, मल्टीप्लाई करें तो आए फिफ्टीन एक्स स्क्वायर के इक्वल और प्लस करें तो आए माइनस एट एक्स के इक्वल। तो क्या फैक्टर बनेंगे, एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर आएगा और फिफ्टीन बनाने के लिए हम करेंगे इसको माइनस का फाइव एक्स और माइनस का थ्री एक्स इतना आ जाएगा और प्लस का फिफ्टीन हम एज it is लिख देंगे इज इक्वल टू जीरो। अब इन दोनों में से कॉमन लेंगे एक्स को तो अंदर बचेगा एक्स माइनस फाइव, यहां से माइनस थ्री को जब कॉमन लेंगे तो अंदर बचेगा एक्स माइनस फाइव के equal is equal to zero. यहां से कॉमन लेंगे तो आएगा एक्स माइनस फाइव और अंदर बच जाएगा x minus three is equal to zero. अब इन दोनों को जीरो के इक्वल रखेंगे तो x minus five is equal to zero और x minus three is equal to zero. यहां से x is equal to आएगा फाइव के इक्वल और यहां से x is equal to आएगा थ्री के इक्वल, यानी कि इसके ऑल जीरोस क्या बनेंगे, पहला जीरो जो दे रखा था वन के इक्वल, दूसरा जीरो था सेवन के इक्वल, तीसरा जीरो फाइव के इक्वल और चौथा जीरो थ्री के इक्वल। ये इसके ऑल जीरो जो हमने फाइंड आउट कर लिए और ये हमारा आंसर हो गया। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है दोस्तों, obtain all the zeros of the polynomial x की power four minus twenty x cube plus one hundred and forty x square minus four hundred and x plus three hundred and eighty four. कह रहा कि ये जो Polynomial दे रखी है इसके सभी जीरोज हमें फाइंड आउट करने हैं। यदि इसके टू जीरोज जो हैं वो हमें गिवन है टू और एट के इक्वल, तो फाइंड आउट कीजिए। तो दोस्तों चलिए इसको सोल्व करते हैं। ये सेम ही क्वेश्चन है दोस्तों, दोस्तों वैसा ही क्वेश्चन है, तो इसको कैसे करेंगे, x is x minus two is equal to zero हो गया, दूसरा हो गया x minus eight is equal to zero, ये इसके दो इसके फैक्टर बन गए। अब क्या करेंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लेते हैं, x minus two multiply by x minus eight is equal to zero. अब जब इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, एक्स स्क्वेयर आएगा और माइनस में आएगा टेन एक्स के इक्वल आएगा और आएगा प्लस का sixteen is equal to zero. ये इसका इक्वेशन बन जाएगी। इससे हम डिवाइड कर देंगे उस Polynomial को, यानी कि ये आएगा x की power four minus twenty x cube plus one hundred and forty x square और माइनस में फोर हंड्रेड एक्स प्लस में थ्री हंड्रेड एंड एट्टी फोर ये आएगा। अब इसको डिवाइड करेंगे हम किससे, x square minus ten x plus sixteen से। तो क्या आएगा देखिए, एक्स स्क्वायर को हम मल्टीप्लाई करेंगे एक्स स्क्वायर से ताकि ये बन जाए एक्स की पावर फोर। टेन से करेंगे तो आएगा माइनस का टेन एक्स क्यूब और सिक्सटीन से करेंगे तो आएगा प्लस का सिक्सटीन एक्स स्क्वायर के इक्वल। अब इसके साइन चेंज करेंगे, ये आएगा माइनस और ये आएगा प्लस, ये आएगा माइनस, ये कैंसिल आउट हो गया और यहाँ से ये आ गया माइनस का टेन एक्स क्यूब के इक्वल और ये आएगा प्लस का सिक्स टेन फोर आएगा और ये आएगा थ्री में से वन गया टू आ गया और ये वन आ गया, one twenty four x square और बाकी जो बच गए उनको नीचे उतार लेंगे फोर हंड्रेड एक्स और प्लस में थ्री हंड्रेड एंड एट्टी फोर। अब किससे मल्टीप्लाई करें, माइनस टेन से मल्टीप्लाई कर लेते हैं एक्स से, तो ये आएगा माइनस टेन एक्स क्यूब के इक्वल और यह आ जाएगा माइनस का सॉरी प्लस का हंड्रेड के इक्वल, हंड्रेड एक्स स्क्वायर के इक्वल और ये आएगा माइनस वन सिक्सटी एक्स के इक्वल। अब साइन चेंज कर देंगे तो ये आ गया प्लस का, ये माइनस का और ये प्लस का, ये कैंसिल आउट हो गया और ये आ गया ट्वेंटी फोर एक्स स्क्वायर के इक्वल और ये आएगा माइनस का वन फोर्टी के इक्वल, वन फोर्टी एक्स के इक्वल और ये आएगा प्लस का थ्री हंड्रेड एंड एट्टी फोर के इक्वल। अब क्या करें, इसको कर लेते हैं प्लस का ट्वेंटी फोर से मल्टीप्लाई, तो ये आएगा ट्वेंटी फोर एक्स स्क्वायर के इक्वल, ठीक है, और ये आएगा माइनस का टू फोर जीरो के इक्वल, सॉरी ये बचेगा टू फोर जीरो, जी ये बचेगा टू फोर जीरो, तो ये आएगा टू फोर जीरो एक्स के इक्वल और ये आएगा प्लस का थ्री एट फोर के इक्वल। अब साइन चेंज करेंगे, ये माइनस, ये प्लस और ये माइनस, ये कैंसिल आउट, ये कैंसिल आउट, ये भी कैंसिल आउट, यानी कि रिमाइंडर जीरो बच गया। अब क्या करेंगे, इसके जीरोस फाइंड आउट करेंगे तो इसको जीरो के इक्वल रख देंगे, x square minus ten x plus twenty four is equal to zero. अब क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर लिखेंगे, इसके फैक्टर बनाएंगे ट्वेंटी फोर के, तो ट्वेंटी फोर के क्या फैक्टर बनेंगे, सिक्स और फोर बन जाएंगे। तो क्या करेंगे, माइनस का सिक्स एक्स और माइनस का फोर एक्स और प्लस का twenty four as it is लिखेंगे इज इक्वल टू जीरो। अब दोनों में से कॉमन लेंगे तो एक्स कॉमन लिया, एक्स माइनस सिक्स कॉमन आ गया यहाँ से x माइनस सिक्स बच गया। अब यहाँ से माइनस फोर कॉमन लेंगे तो कितना आएगा, x माइनस सिक्स बच जाएगा इज इक्वल टू जीरो। अब देखिए यहाँ से कॉमन लेंगे x माइनस सिक्स को, अंदर बचेगा x minus four is equal to zero हो गया। अब x minus six is equal to zero हो गया, x minus four is equal to zero हो गया, x इज इक्वल टू हो गया सिक्स के इक्वल और यहाँ से x इज इक्वल टू हो गया फोर के इक्वल। तो देखिए यहाँ से ऑल जीरोज क्या बनेंगे, टू गिवन था, एट भी गिवन था, सिक्स हमने फाइंड आउट कर लिया और फोर भी हमने फाइंड आउट कर लिया। तो ये इसके ऑल जीरोज जो हैं हमने ऑब्टेन कर लिए और ये था हमारा आंसर। तो दोस्तों ये थी एक्सरसाइज 2.3। मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर, तब तक के लिए thank you and take care दोस्तों।